नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 9 मार्च गुरुवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। सालासर में पूर्व सीएम vasundhararaje के जन्मदिन पर किए गए कार्यक्रम के बाद जैसलमेर में भी कई आयोजन हुए। वहीं गुरुवार को भी भाजपा कार्यकर्ताओं और उनके समर्थकों ने कार्यक्रम का आयोजन कर उनकी वापसी के संकेत दे दिए हैं। जैसलमेर में बीजेपी कार्यकर्ताओं और उनके समर्थकों में राजे के जन्मदिन के मौके पर काफी उत्साह देखा गया। बीजेपी कार्यकर्ताओं ने वाल्मीकि समाज की महिलाओं को साड़ियां भेंट की। गौशाला में धर्म कर्म के कार्यक्रम आयोजित किए गए। राजस्थान में 9 महीने बाद होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर अब बीजेपी भी पूरी तरह से एक्टिव मोड पर है। सदन से लेकर सड़क तक विभिन्न मुद्दों को लेकर बीजेपी गहलोत सरकार पर हमलावर है। 4 मार्च को भारतीय जनता युवा मोर्चा की ओर से मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने के बाद अब पार्टी प्रदेश सरकार के खिलाफ हल्ला बोल करेगी। भाजपा की ओर से 15 से 30 मार्च तक सभी जिलों में विरोध प्रदर्शन किए जाएंगे। अलग-अलग जिलों में होने वाले विरोध प्रदर्शनों में पार्टी के नेता, सांसद, विधायक और कार्यकर्ता शामिल होंगे। शराब नीति मामले में तिहाड़ जेल में बंद मनीष सिसोदिया से पूछताछ के लिए प्रवर्तन निदेशालय की टीम तिहाड़ जेल पहुंच चुकी है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ईडी की टीम ने सिसोदिया से सवाल जवाब शुरू कर दिए हैं। इससे पहले 7 मार्च को ईडी ने 6 घंटे तक सिसोदिया से पूछताछ की थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईडी की एक टीम इस मामले में गिरफ्तार 2 अन्य आरोपियों के साथ तिहाड़ पहुंची थी। राजस्थान के कई जिलों में पिछले 2 दिन से हो रही बेमौसमी बारिश और ओलावृष्टि से खड़ी फसलों को काफी नुकसान हुआ है, जिस पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राजस्व विभाग को जल्द से जल्द फसल खराबे की गिरदावरी करवाकर पीड़ित किसानों को हर संभव मदद देने के निर्देश दिए हैं। बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से कोटा, झालावाड़, चित्तौड़, राजसमंद, उदयपुर, जालौर, सिरोही, टोंक और जयपुर जिले में चने की फसल को नुकसान हुआ है। राजस्थान में चुनाव नजदीक है और भाजपा कांग्रेस की तैयारी भी तेज हो चुकी है। हालांकि दोनों ही पार्टियों की तरफ से सीएम फेस कौन होगा ये कहना अभी मुश्किल है। कांग्रेस में जहां अशोक गहलोत और सचिन पायलट गुट के सभी रस्साकशी जारी है, वहीं भाजपा में vasundhararaje बनाम दूसरे कई नाम चर्चा में हैं। इनमें एक नाम प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया का भी है। जाट समुदाय से आने वाले पूनिया कुछ दिन पहले जाट महाकुंभ में भी शिरकत कर चुके हैं। राजस्थान सरकार ने बजट भाषण में अनुबंध पर 1000 बसें चलाने की घोषणा की है। इसके बाद कर्मचारियों में असंतोष की स्थिति पैदा हो गई है। झुंझुनू डिपो के रोडवेज कर्मियों की माने तो सरकार अब रोडवेज को समाप्त करने पर आमादा हो गई है। सरकार कर्मचारियों को दी जाने वाली मोटी तनख्वाह को बचाने के प्रयास में संविदा और अनुबंध पर ध्यान दे रही है। राजस्थान रोडवेज में लगातार कर्मचारी सेवानिवृत्त हो रहे हैं। स्थायी कर्मचारियों के स्थान पर अब संविदा पर चालक परिचालक लिए जा रहे हैं। जयपुर को ट्रैफिक जाम से मुक्ति दिलाने के लिए चौराहों को ट्रैफिक सिग्नल फ्री करने की योजना तैयार की गई। राजधानी में 3 चौराहों पर इसे लेकर काम भी शुरू हुआ है, जहां जेडीए अफसरों की कार्यशैली और काम की धीमी रफ्तार से तय समय पर चौराहे ट्रैफिक सिग्नल फ्री होने की उम्मीद कम नजर आ रही है। अभी तीनों जगह भी काम पूरा नहीं हुआ है। जवाहर सर्कल का काम जनवरी तक पूरा होना था, लेकिन अभी तक काम नहीं होने से अब जून तक समय सीमा बढ़ा दी गई है। यही स्थिति अन्य चौराहों की है।
झुंझुनू जिले में बारहवीं की परीक्षाएं गुरुवार से प्रारंभ हो गई। पहला पेपर शुक्रवार को चार परीक्षा केंद्रों पर होगा। बोर्ड परीक्षा को लेकर शिक्षा विभाग और जिला प्रशासन ने अंतिम रूप दिया है। अब इस बार माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने प्रदेश के सभी परीक्षा केंद्रों पर केंद्राधीक्षक के साथ पर्यवेक्षकों को निगरानी का जिम्मा सौंपा है। वे पुलिस थाने से पेपर लेकर आएंगे, फिर परीक्षा के बाद कॉपियों को सील कराने का काम खुद की निगरानी में कराएंगे। बोर्ड परीक्षा के लिए झुंझुनू जिले में दो सौ छप्पन परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। राजस्थान में पिछले तीन चार दिन से सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव गुरुवार को अधिकांश स्थानों से समाप्त हो चुका है। वर्तमान में केवल भरतपुर संभाग के कुछ भागों में आंशिक बादल छाए हुए हैं। आज भरतपुर संभाग में छिटपुट बारिश की संभावना है। शेष अधिकांश स्थानों पर आगामी चार दिन तक मौसम शुष्क रहेगा। इसके बाद तेरह चौदह मार्च से फिर थंडरस्टॉर्म गतिविधियों से हल्की बारिश होने की संभावना है। आगामी चौबीस घंटे बाद अधिकतम तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस बढ़ने की संभावना है। चूरू के लिए शिक्षा क्षेत्र के लिए अच्छी खबर है। चूरू ने शिक्षा के क्षेत्र में राजस्थान में टॉप रैंकिंग हासिल की है। राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद की ओर से जारी की गई रैंकिंग में चूरू जिला तिरसठ अंक हासिल करने पर प्रदेश में पहले स्थान पर बरकरार रहा है। सीकर जिला तिरपन पॉइंट अड़सठ अंकों के साथ द्वितीय और जयपुर बत्तीस पॉइंट अठहत्तर अंकों के साथ उन्नीसवें स्थान पर रहा है। चूरू जनवरी से लगातार प्रथम स्थान को बनाए हुए है। तारबंदी योजना से झुंझुनू जिले के किसानों को फायदा मिल रहा है। शुरू में योजना के मापदंडों के चलते कई किसान इसका लाभ लेने में रुचि नहीं दिखा रहे थे, लेकिन योजना के मापदंडों में बदलाव के बाद किसानों ने रुचि दिखानी शुरू कर दी है। जिले में इस सत्र में दो लाख बारह हजार मीटर कांटेदार तार लगाने का लक्ष्य रखा गया है। किसानों को आवारा पशु से फसल बचाने के लिए काफी जद्दोजहद करनी पड़ती है। नीलगाय, आवारा पशु खड़ी फसल में घुसकर किसानों के अरमान पर पानी फेर देते हैं। ऐसे में ये योजना किसानों के लिए असरदार साबित हो रही है। हजार हवेलियों का शहर bikaner अपने आकर्षक महलों, बेजोड़ हवेलियों और कलात्मक महलों के कारण विश्व में प्रसिद्ध है। यहाँ की स्थापत्य कला सैलानियों को आकर्षित करती है। शहर में कई हवेलियां और महल ऐसे हैं जो यहाँ की स्थापत्य की अनूठी निशानियां हैं। वहीं ये मरु शहर अपने हेरिटेज विरासत और सोनलिया आभा बिखेरते रेत के धोरों के कारण भी प्रसिद्ध है। हर साल यहाँ बड़ी संख्या में देशी विदेशी पर्यटक धोरों, हवेलियों, गढ़ और महलों को देखने bikaner आते हैं। जयपुर में सेंधमारी कर एक दुकान में चोरी का मामला सामने आया है। दीवार में बड़ा छेद कर बदमाश दुकान में घुसे थे। गले में रखे एक लाख पचहत्तर हजार रुपए और कीमती सामान चोरी कर बदमाश फरार हो गए। पीड़ित दुकानदार रमेश चंद्र ने भांकरोटा थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई है। चोरी को लेकर व्यापारियों में भारी आक्रोश है। पुलिस वारदात स्थल के आसपास लगे सीसीटीवी कैमरे की फुटेज खंगालने में जुटी हुई है।
होलाष्टक के बाद आज से फिर मांगलिक कार्य शुरू हो गए हैं। हस्त नक्षत्र के साथ आठ रेखीय सावा होने से जयपुर में आज शादियों की धूम रहेगी। संवत दो का ये आखिरी सावा होगा। विवाह आयोजन से जुड़े लोगों की माने तो शहर में 1500 से अधिक शादियां हो रही है। ज्योतिषाचार्य डॉक्टर रवि शर्मा ने बताया कि संवत दो का आखिरी सावा 9 मार्च को है। इसके बाद 15 मार्च को सूर्यदेव सुबह छह तैंतीस पर मीन राशि में प्रवेश करने के साथ ही मीन मनवास शुरू हो जाएगा। इससे मांगलिक कार्य थम जाएंगे। अजमेर में कचहरी रोड स्थित इंडियन बैंक की शाखा के मैनेजर ने ग्राहक की डेढ़ करोड़ की एफडीआर को भुनाकर अपने बैंक खाते में रकम ट्रांसफर कर ली। गबन में बैंक अधिकारियों की आईडी का भी दुरुपयोग किया गया है। मामला सामने आने पर बैंक के अंचल प्रबंधक ने आरोपी मैनेजर के खिलाफ पुलिस थाने में धोखाधड़ी और गबन का मामला दर्ज करवाया है। बिहार, पटना, कंकड़ बागहार, उदयपुर के इंडियन बैंक के अंचल प्रबंधक सुमन कुमार ने रिपोर्ट दी कि वरिष्ठ प्रबंधक पद पर रहे सीकर लक्ष्मणगढ़ चूड़ीमिया के संदीप कुमार ने ये गबन किया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT news को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।